जहन में रखकर किया गया, एक ऐसा बदलाव जो भारत भक्ति से किया गया, एक ऐसा बदलाव जो कोटि कोटि जनशक्ति के लिए किया गया। इन 50 दिनों में लोगों में एक नया विश्वास दिखा, भारत ने एक नया इतिहास लिखा। लोगों के उत्साह और उमंग ने डिजिटल पेमेंट को जन आंदोलन बना दिया। माननीय प्रधानमंत्री जी के दिव्य दिशा निर्देशन और नीति आयोग की देखरेख में सभी केंद्रीय मंत्रालय इस महामिशन के लिए कार्य कर रहे हैं। हम नीति आयोग के CEO Shri Amitabh Kant से निवेदन करते हैं कि कृपया
से जुड़ सके। मुझे ये बताते हुए गर्व हो रहा है कि इस अभियान से प्रेरणा लेते हुए भारत के सुदूरवर्ती गांव डिजिटल पेमेंट गांव बन गए हैं। यहां तक कि कुछ ऐसे गांव ग्राम पंचायत भी इनमें सम्मिलित हैं जिनमें अनुसूचित जनजातियों की बहुलता है। स्पष्ट है कि माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बहुत ही अल्प अवधि में हम भारत को लेस कैश अर्थतंत्र बनाने में सफल होंगे। भारत जैसा देश जिसकी 65% जनसंख्या 35 वर्ष की आयु से कम है, भारत जो पूरी दुनिया में IT के नाम से जाना जाता है, भारत जिसके करोड़ों करोड़।
यार मेरी एक अच्छी आदत है, मैं ना कभी कभी फ्री टाइम में रेडियो सुन लेता हूं। एक दिन संडे था, सुबह उठा और रेडियो ऑन किया और क्या सुना यार, प्रधानमंत्री जी कह रहे थे,
मेरे नौजवानों, आप मेरी मदद कर सकते हो क्या? हमारा सपना है कैशलेस सोसाइटी। टेक्नोलॉजी इतनी सरल होती जा रही है कि इस काम के लिए कोई बड़े स्मार्टफोन की भी आवश्यकता नहीं है। हर दिन कम से कम 10 परिवारों को आप ये टेक्नोलॉजी क्या है, टेक्नोलॉजी का कैसे उपयोग करते हैं, कैसे अपनी बैंकों की ऐप डाउनलोड करते हैं, अपने खाते में जो पैसे पड़े हैं वो पैसे कैसे खर्च किए जा सकते।
लो
मोनो
पर्स ही तो है, पैसे निकालो और दे दो।
है?
हाँ हाँ।
अच्छा, तो फिर तू ही दे दे।
अरे देखो, फोन में ई वॉलेट डाउनलोड करो, अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से लिंक करो और पैसे भेज दो चाचा को। अरे चाचा, अपना बटुआ तो लेते जाओ। मम्मी और धोबी चाचा का रिस्पॉन्स तो काफी अच्छा रहा, तभी मम्मी ने मुझे दर्जी चाचा की दुकान पर भेजा। चाचा ये पैंट शॉल्टर करवानी है।
2 घंटे बाद, अभी बैंक जा रहा हूँ, तेरी चाची को पैसे भेजने हैं ना।
अरे पर आपका बैंक तो आपके हाथ में है।
कहाँ?
ये
मोबाइल को बैंक कहता है पागल तक।
अरे मोबाइल बैंकिंग बोलते हैं इसे। देखो ये *99# डायल करो, ये ऑप्शन चुनो,
मोबाइल से ऑटो के 100 रुपए। ओ भाई साहब, क्यों सुबह सुबह मेरा मीटर डाउन कर रहे हो?
अरे देखो भैया, मोबाइल बैंकिंग बोलते हैं इसे। एक सेकंड, पहले किसी भी बैंक का यूपीआई ऐप डाउनलोड करना है, उसमें अपना यूनिक आईडी बनाना है और फिर यूपीआई पिन सेट करते ही लो हो गया।
भाई साहब, राजनगर नहीं जाना क्या? <laughs> आओ बैठो।
पता है, मैं पूरी दुनिया को कैशलेस सिखा सकता हूं, पर अपने पापा को नहीं। अरे इतने ओल्ड फैशन है यार कि उनको कुछ भी नया हजम ही नहीं होता। पर उस दिन किराना स्टोर पे जो हुआ वो आप सुनोगे तो दंग रह जाओगे।
करते हैं आपका भुगतान साथी भीम भारत इंटरफेस फॉर मनी, जो आपके सभी भुगतानों को सरल, सुरक्षित और सुपर फास्ट बनाएगा। भीम ऐप डाउनलोड करें, अपनी मनपसंद भाषा चुनें और अपने बैंक अकाउंट से जोड़ें। अब आप वीपीए, मोबाइल नंबर या अकाउंट नंबर और आईएफएससी का उपयोग करके आसानी से पैसे भेज या प्राप्त कर सकते हैं। भीम की खूबियां आपके भुगतान को और भी आसान बनाती हैं, जैसे क्यूआर कोड से भुगतान, लाभार्थी की सूची, लेन देन का विवरण, नया यूपीआई पिन बनाना या बदल, अकाउंट नंबर और आईएफएससी, वीपीए, आधार नंबर या अपनी बनाई हुई लाभार्थी सूची द्वारा। साथ ही आपको अकाउंट बैलेंस और लेन देन विवरण की सुविधा भी देता है। भीम यूएसएसडी चैनल की सुविधा का उपयोग करता है तो आप इंटरनेट कनेक्शन या रोमिंग की चिंता किए बिना अपनी रोजमर्रा के लेन देन कर सकते हैं। चाहे वो आपका बिजली का बिल हो, कॉलेज की फीस हो, घर का किराया हो या पैसे प्राप्त करने की रिक्वेस्ट हो, भीम से अब हर तरह का भुगतान होगा तुरंत और सरल तरीके से, वो भी साल के 365 दिन 24 घंटे।
नैपकिन कश्मीर की खूबसूरत वादियों में से पहले माननीय आपसे निवेदन है कि कृपया शॉल और नैपकिन पसंद करें। देखते हैं माननीय प्रधानमंत्री जी को कौन सी शॉल और नैपकिन पसंद आती है। ये शॉल जो है वो बनारस के बुनकरों ने बुनी है और नैपकिन कश्मीर की खूबसूरत वादियों के अच्छे से कलाकार, मेहनती कलाकारों ने बुनी है। और अब माननीय प्रधानमंत्री जी डिजिटली पेमेंट करेंगे। बहुत ही सरल और सुविधाजनक है। भीम ऐप ओपन किया, ग्रामोद्योग का QR code scan होने के बाद में यूपीआई पिन माननीय प्रधानमंत्री जी लगा रहे हैं और ये ट्रांजैक्शन सफल हुआ। खादी ग्रामोद्योग को पैसा ट्रांसफर हो गया। आपने देखा कितना सरल और कितना सहज है ये करना। हम आपको ये बता दें कि ये एंड्रॉयड प्ले स्टोर से डाउनलोड और उपयोग के लिए उपलब्ध है और ये भीम फीचर जो है वो फोन पर *99 आगे बढ़ने के लिए और आगे बढ़ने के लिए बदल रहा है। बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी। और ये तो हम सभी जानते हैं कि बच्चे और युवा सबसे पहले नई टेक्नोलॉजी को अपनाते हैं। एनडीएमसी क्षेत्र के स्कूल के बच्चों ने डिजिटल पेमेंट विषय पर पोस्टर प्रतियोगिता में अपने तूफानी टैलेंट का परिचय दिया। हम माननीय प्रधानमंत्री जी आपसे निवेदन करते हैं कि कृपया सराहनीय प्रयासों के लिए इन बच्चों को प्रशंसा पत्र प्रदान करें। सभी बच्चों से मैं निवेदन करती हूं कि यहाँ पर मंच पर पधारें एक एक करके। मोहम्मद आजाद, इसके बाद रोहित गुप्ता तैयार रहें। रोहित गुप्ता, जोरदार तालियों से इनकी हौसला अफजाई करें। ये हमारे नन्हे सिपाही हैं जो इस जन क्रांति के नन्हे सिपाही हैं। दीपिका, शरद सहकारी बैंक लिमिटेड मंचेर, हाउसवाइफ है ये। और देखिए अलग अलग क्षेत्र के लोगों ने कैसे जागरूकता दिखाई है डिजिटल होने में। बहुत ही उत्साहित और खुश नजर आ रही हैं इस जन क्रांति का हिस्सा बनकर।
पेमेंट लेते हैं। यहां के युवा बने डिजिटल क्रांति के सेनानी। उन्होंने मिलकर बनाई ई जश डिजिटल सेना, जो स्कूल्स और कॉलेजेस में जाकर युवाओं को सिखा रहे हैं डिजिटल लेन देन के पाठ। राज्य गुजरात, जिला भावनगर। भावनगर डिस्ट्रिक्ट की सहकारी मंडलियों को 50 माइक्रो एटीएम और 5000 रुपए कार्ड दिए गए हैं। यहां ट्रेनर्स जोर शोर से लोगों को डिजिटल लेन देन की ट्रेनिंग देने में जुटे हुए हैं। जनवरी तक तो जिले के 40 गांव डिजिटल भुगतान करने के लिए संपूर्ण सज्ज हो जाएंगे। को ही मोबाइल ट्रेनिंग सेंटर बना डाला, जो लोगों को डिजिटल भुगतान की तालीम देता है। नागपुर जिले के हिंगना गांव के संजीवनी निनावे ने आदिवासी महिलाओं को डिजिटल पेमेंट की ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया। राजस्थान के बंसूर ब्लॉक में स्नेहलता योगी ने बंजारा महिलाओं के बीच जाकर डिजिटल मुहिम को एक नई दिशा दी। दादरा और नगर हवेली ट्रैफिक पुलिस चालान भी सिर्फ डिजिटल माध्यम से ही लेती है। साथ ही देश भर के 2 लाख कॉमन सर्विस सेंटर्स भी जुटे हुए हैं, लोने कोने तक पहुंचाने वाले हैं देश के आम साधारण लोग और युवा। आज मेरा देश सबके साथ सबका विकास कर रहा है। तो आइए देश के इन डिजिटल सितारों के साथ हम भी डिजिटल सीखें, डिजिटल बने।
और देखते हैं कि वो लकी विनर्स, लकी ड्रॉ के विजेता कौन है। माननीय प्रधानमंत्री जी के शुभ कर कमलों से अब ये खूबसूरत सा राज खुलने वाला है कि कौन विनर निकलेगा। हम आपको बता दें, ये जो ट्रांजैक्शन आईडीज इसमें आएंगे, जब तक माननीय प्रधानमंत्री जी इसको लकी ड्रॉ के विजेता स्क्रीन पर हमें दिखाई दें, इसमें जो आईडीज आएंगे ट्रांजैक्शन के, देखिएगा आप, लॉगिन किया गया, ये सारे जो आईडीज हैं उनको वेरीफाई करके 3 दिन के भीतर नाम भी मिलेगा और इनाम भी। ये देखिए लकी, बहुत बहुत बधाई। कौन है इसमें लकी ड्रॉ विनर वो पता चल जाएगा। हम आपको ये भी बता दें कि जो लोग ये चेक करना चाहते हैं कि उनके ट्रांजैक्शन को पुरस्कार मिला है कि नहीं, तो वो लोग इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा शुरू की गई वेबसाइट digidhan.mygov.in पर अपना मोबाइल नंबर डालकर चेक कर सकते हैं। स्क्रॉल हुआ और फिर से ट्रांजैक्शन आईडीज आ जाएंगे। माननीय प्रधानमंत्री जी के शुभ कर कमलों से कौन से विनर्स अब स्क्रीन पर ठहर गए हैं, बहुत बहुत बधाई। प्राइजेस आपने पढ़ लिए हैं। 25 दिसंबर क्रिसमस से लेकर ये महाअभियान शुरू हुआ। 100 दिनों तक प्रतिदिन 15,000 लकी विजेताओं की 2016 को राष्ट्र शुचिता के माननीय प्रधानमंत्री जी के उस ऐतिहासिक ऐलान ने 125 करोड़ों का विश्वास जीता, क्योंकि हर भारतीय जानता है कि माननीय प्रधानमंत्री जी भारत के पुनः निर्माण का पथ प्रशस्त कर रहे हैं। वे ऐसे सुराज के लिए कटिबद्ध हैं जहां गरीबों, शोषितों, वंचितों को सुख समृद्धि मिले, वहीं भारतीय अर्थव्यवस्था को विश्व में मजबूती के साथ पहचान मिले। अब देश आपके साथ साथ चल पड़ा है माननीय प्रधानमंत्री जी, देश को बदलने के लिए। हमारी आपसे विनती है माननीय प्रधानमंत्री जी की कृपया हम सबको आज के इस शुभ दिन अपनी शुभकामनाएं दें।